नमस्कार दोस्तों, आज हम इस विडियो में Apple iPhone SE 2022 5G vs Samsung Galaxy A72 का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले है इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको विडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करे तो, iPhone SE 2022 5G में 5.45 इंच जबकी A72 में 6.5 इंच की लेंथ मिलती है विद्ध की बात करे तो, iPhone SE 2022 5G में 2.65 इंच जबकी A72 में 3.05 इंच की विद्ध मिलती है बात करें थिकनेस की तो iPhone SE 2022 5G में 0.29 इंच जबकि A72 में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है जोकि iPhone SE 2022 5G से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो iPhone SE 2022 5G में 144 ग्राम्स जबकि A72 में 203 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जोकि iPhone SE 2022 5G से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को compare करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो iPhone SE 2022 5G में IPS LCD जबकी A72 में FHD जोर समल की डिस्प्ले मिलती है Aspect Ratio iPhone SE 2022 5G में 16 Ratio 9 जबकी A72 में 20 Ratio 9 मिलता है डिस्प्ले साइज की बात करें तो iPhone SE 2022 5G में 4.7 इंच जबकी A72 में 6.7 इंच मिलती है डिस्प्ले रेसलूशन iPhone SE 2022 5G में 750 x 1334 और A72 में 1080 x 2400 मिलता है Screen to Body Ratio iPhone SE 2022 5G में 65.2 तीन प्रतिशत जबकी A72 में 84.86 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो iPhone SE 2022 5G में 326 प्रति इंच जबकी A72 में 393 प्रति इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जोकी Mobile Phone का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें मैंन कैमरा की तो iPhone SE 2022 5G में एक कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की primary camera देखने को मिलता है और A72 की बात करें तो इसमें 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, telephoto camera और camera की तो iPhone SE 2022 5G में 10 different type के features मिल जाते हैं और A72 की बात करें तो उसमें 3 different type के features मिल जाते हैं अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो iPhone SE 2022 5G में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 4 different features मिलते हैं और A72 में सिंगल camera देखने को मिलता है जिसमें 3 different features मिलते हैं अभी अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहेले CPU जो की speak के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करे तो iPhone SE 2022 5G में Apple GPU, 4 core graphics जबकी A72 में Adreno 618 मिलता है chipset की बात करे तो iPhone SE 2022 5G में Apple Bionic और A72 में Qualcomm Snapdragon 720G मिलता है बात करे RAM की तो iPhone SE 2022 5G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 4GB, 4GB, 4GB की RAM मिलती है जबकी A72 में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB, 8GB RAM मिल जाती है बात करे internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो iPhone SE 2022 5G में 3 variant देखने को मिलता है जिसमें 64 GB, 128 GB, 256 GB की storage मिलती है जबकि A72 में दो variant देखने को मिलता है जिसमें 128 GB, 256 GB storage मिल जाती है Expandible Memory की बात करें तो, iPhone SE 2022 5G में नहीं है जबकि A72 में up to 1 TB है Operating System की बात करें तो, iPhone SE 2022 5G में iOS V15 जबकि A72 में Android V11 देखने को मिलती है Battery, iPhone SE 2022 5G में 2018 mAh जबकि A72 में 5000 mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं Colors की बात करें तो, iPhone SE 2022 5G में 3 Colors जबकि A72 में 4 Colors option मिलते है Sub Information देखने के बाद बात करें Price की तो, iPhone SE 2022 5G में 3 Variants देखने को मिलते हैं जो की 4 GB RAM 64 GB Storage के साथ 45,900 रूपीज 4 GB RAM 128 GB Storage के साथ 48,900 रूपीज 4 GB RAM 256 GB Storage के साथ 58,900 रूपीज में मिल जाता है जबकि बात करें A72 की तो उसमें 2 Variant देखने को मिलते हैं जो की 8 GB RAM 128 GB Storage के साथ 34,999 रूपीज 8 GB RAM 256 GB Storage के साथ 37,999 रूपीज में मिलते हैं दोस्तों अब बात करते हैं Prans and Cons यानि की फायदे और नुकसान की तो Apple iPhone SE 2022 5G में 8 फायदे और 2 नुकसान देखने को मिलता है जबकि बात करें Samsung Galaxy A72 की तो उसमें 4 फायदे और 4 नुकसान देखने को मिलता है Finally बात करें है result की तो डिस्प्ले में A72 आगे है Main Camera में A72 आगे है Front Selfie Camera में दोनों फोन सेम ही है Performance में iPhone SE 2022 5G आगे है दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते है पहले Competitor Phone की बात करें तो उसमें Apple iPhone 12 है दूसरा Samsung Galaxy S21 5G है तीसरा Realme X7 Pro है और Last Competitor Phone की बात करें तो उसमें Xiaomi Mi10T Pro है और ये सारे फोन की details आपको description में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना